जिंदगी जीना आसान नहीं होता है और याद रखिए, बिना संघर्ष कोई महान नहीं होता है। जब तक न पड़े हथौड़े की चोट पत्थर पर, पत्थर भी भगवान नहीं होता है। इसलिए आप किसी का इंतजार मत करिए, संघर्ष कर रहे हैं तो स्मार्ट वर्क करना शुरू कर दीजिए और इसे समझ लिया तो यही सफलता का Meen Rashi वाले लोगों के लिए जनवरी महीने में गुरु मंत्र बन जाएगा। नमस्कार प्रिय साथियों, मैं हूं suresh shrimali और आप देख रहे हैं Meen Rashi जनवरी राशिफल। इस विशेष कार्यक्रम में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले हम बात करेंगे कौन कौन से प्लेनेट अपनी राशि बदल रहे हैं, कौन सी डेट पर जनवरी में अलर्ट रहना है और कौन सी शुभ डेट है। बाद में बिजनेस और वेल्थ, जॉब और profession, family life, love life, relationship, student और लर्नर, सेहत और ट्रैवल प्लान और अंत में यादगार और शानदार जनवरी बनाने के होंगे उपाय। शुरुआत हम ग्रहों के परिवर्तन से बात करते हैं। चौदह जनवरी से सूर्य इलेवंथ हाउस मकर राशि में और उसी दिन बुध वक्री होकर आ जाएंगे इलेवंथ हाउस में और सोलह जनवरी से मंगल कर्म स्थान धनु राशि में रहेंगे। मेरे प्रिय साथियों, जब आप हो, मैं हूं, आम खास कोई भी व्यक्ति हो सकते हैं। महीने में दो चार दिन कुछ ऐसे होते हैं जिस पर मन नहीं लगता है, मन में निराशा होती है, अपने साथ छोड़ के चले जाते हैं, काम नहीं बनता है, बनते काम बिगड़ते हैं, टेंशन और डिप्रेशन होती है। यह तब होता है जब Meen Rashi से चंद्रमा चौथे, आठवें और बारहवें चले जाएं। ऐसा तब होता है जब मन सो जातक चंद्रमा डैमेज होते हैं। ये डेट्स मैं एडवांस में इसलिए दे रहा हूं ताकि आप अपना और अपनों का ख्याल उस वक्त कर सकते हैं जब ये सिचुएशन आए। सबसे पहले देखिए, छह और सात जनवरी को बारहवें, पंद्रह, सोलह, सत्रह जनवरी को चौथे और पच्चीस, छब्बीस जनवरी को आठवें रहेंगे। ख्याल रखिएगा। अब बात करते हैं शुभ तारीखों की। एक, दो, तीन, उनतीस और तीस जनवरी को नवम यानी भाग्य और कर्म स्थान में चंद्र मंगल का महालक्ष्मी योग। छह और सात जनवरी को ट्वेल्थ हाउस में चंद्र गुरु का गजकेसरी योग और चौदह जनवरी से इलेवंथ हाउस में सूर्य बुध का बुधादित्य योग रहेगा। आइए शुरुआत करते हैं बिजनेस एंड वेल्थ से। और राहु की पांचवी दृष्टि बिजनेस हाउस पर होने से बिजनेस पर्सन्स के लिए समय तो अच्छा है, लेकिन अज्ञात भय परेशान करेगा। इसलिए सोच विचार कर हर स्टेप में आगे बढ़े। चौदह तारीख से बिजनेस के कारक बुध इलेवंथ हाउस में वक्री होंगे, जिससे बैंकिंग, फाइनेंस, अकाउंटिंग आपको खुद संभालनी पड़ेगी, मैनेजमेंट संभालना होगा, वरना चोरी, चोट, अपना ही कोई साथी छोड़ के चला जाए, किसी से वैर विरोध, लीगल कॉम्प्लिकेशन हो सकते हैं। पांच, तेरह, चौदह और इकतीस जनवरी को चंद्रमा का सेवंथ हाउस से नवम पंचम राजयोग रहेगा, जिससे आपके लिए यह महीना एक लकी साबित हो सकता है, नया प्रॉफिट मिल सकता है अगर आप सिर्फ साइलेंट रहे और अपने काम पर ध्यान रहें। इस जो लोग स्टार्टअप एंटरप्रेन्योर में ध्यान देना चाहते हैं, नया कुछ करना चाहते हैं, पैसा नहीं है, लोन लेना या फिर आ, कोई फंडिंग करवाना चाहते हैं तो यह संभव है। देवताओं के गुरु बृहस्पति का सेवंथ हाउस से षडाष्टक दोष रहेगा, जिससे आपके बिजनेस में आपको लीगल प्रॉब्लम आ सकती है। हर पेपर संभाल कर रखें और साइन ढंग से करें। आपके बिजनेस में पार्टनरशिप आपके लिए न्यू लर्निंग फेज लेकर आएगी। मैन्युफैक्चरिंग और इंपोर्ट एक्सपोर्ट वाले लोगों को बहुत अलर्ट रहना पड़ेगा और अपने एम्प्लॉयज को संभाल के आपको यूज करना होगा। बात करते हैं जॉब और प्रोफेशन की। कर्म भाव पाप कर्तरी दोष में है, जिससे वर्क प्लेस पर आपकी छोटी सी गलती आपकी जॉब छीन सकती है। देवताओं के गुरु बृहस्पति का कर्म स्थान से पराक्रम और लाभ का संबंध रहेगा, जिससे ऑफिशियल यात्राएं होंगी, नए लोगों से मेल मुलाकात आपको रास आएगी। तेरह, चौदह, अठारह, उन्नीस जनवरी को चंद्रमा का कर्म स्थान से षडाष्टक दोष रहेगा, जिससे प्रोफेशनल लेवल पर लेवल पर आपका वर्कलोड थोड़ा बढ़ जाएगा। जॉब के कारक सूर्य चौदह तारीख से इलेवंथ हाउस में बुध के साथ बुधादित्य योग बनाएंगे, जिससे अनएम्प्लॉयड पर्सन के लिए खुशियों की चाबी उनकी जो नई जॉब होगी। आपके प्रोफाइल स्किल क्वालिटी में चार चांद लगेंगे। प्रोफेशनल लेवल पर doctor, chartered accountant, lawyer, astrologers के लिए नए क्लाइंट लेकर आ रहा है जनवरी। इसलिए आप अपनी काबिलियत पर विश्वास रखें और क्रोध को कम करें। बात करते हैं फैमिली लाइफ, लव लाइफ और रिलेशनशिप की। राहु की पांचवी दृष्टि सेवंथ हाउस पर होने से पार्टनर के साथ नई बॉन्डिंग बनेगी, जिससे आपको रिलैक्स फील होगा, लेकिन अज्ञात भय और शक अपने पार्टनर को लेकर ज्यादा रहेगा। पांच, तेरह, चौदह और इकतीस जनवरी को चंद्रमा का सेवंथ हाउस से नवम पंचम राजयोग रहेगा, जिससे फैमिली लाइफ में परिवार के सभी सदस्य मिलकर खुशी के पल जिएंगे। लव लाइफ के कारक शुक्र का सेवंथ हाउस से सुख और कर्म का संबंध बन रहा है, जिससे सिंगल को न्यू पार्टनर मिलेगा और ये मिलान सोशल मीडिया के माध्यम से होगा तो और अच्छा है। सेवंथ हाउस के लॉर्ड बुध चौदह तारीख से इलेवंथ हाउस में सूर्य के साथ बुधादित्य योग बनाएंगे, जिससे रिलेशनशिप में प्यार, इश्क और मोहब्बत होनी चाहिए। शब्दों का सही चयन करें, वस्त्र और आभूषण खरीदना, ट्रैवल करने मौका मिलेगा और अपने मकान का सपना साकार हो सकता है। सोशल लेवल पर नए फ्रेंड्स बनना और कुछ ऐसा जो फैशन, पैशन, हॉबी से संबंधित वो सब आप करेंगे। आपको एक प्रोफेशनल तरीके से भी अपने भागीदार को साथ देना चाहिए, यानी आपके पास हुनर है तो अपने पार्टनर को दिखाइए, प्रोफेशनल आगे बढ़िए। स्टूडेंट और लर्नर की बात करते हैं।
छह और सात जनवरी को पढ़ाई के घर के लॉर्ड चंद्रमा ट्वेल्थ हाउस में गुरु के साथ गज केसरी योग बनाएंगे। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स को बाहर के लिए अप्लाई करना है, विदेश जाना है तो ये टाइम अच्छा है। आठ, नौ, सत्ताईस, अट्ठाईस जनवरी को चंद्रमा का पंचम स्थान से नवम पंचम राजयोग रहेगा, जिससे स्टूडेंट अपने सब्जेक्ट पर ध्यान दीजिए, दूसरों की पढ़ाई पर दखलंदाजी ना दिखाएं, वरना आप अपने काम से भी जाएंगे। पंद्रह तारीख से मंगल की आठवीं दृष्टि पंचम भाव पर होने से हायर एजुकेशन से जुड़े स्टूडेंट एग्जाम में मेहनत के मुताबिक रिजल्ट हासिल कर लेंगे, इसलिए सोशल मीडिया और बाकी चीजों से दूरी बनाएं। केतु की नवमी दृष्टि पढ़ाई के घर पर होने से आपके बच्चों को कंपटीशन लेवल में अच्छी रैंक प्राप्त हो सकती है। अब बात करते हैं सेहत और ट्रैवल प्लान की। इस महीने पांच बार पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ को यात्राएं करने के अवसर मिलेंगे। चार, पांच, आठ, नौ जनवरी को चंद्रमा का छठे भाव से षडाष्टक दोष रहेगा, जिससे आपको मंथ की शुरुआत में कुछ हेल्थ इश्यूज हो जाएंगे। गुरु की सातवीं दृष्टि छठे भाव पर होने से हेल्थ के प्रति आपको सजग रहने की जरूरत है। ग्यारह, बारह, उनतीस और तीस जनवरी को चंद्रमा का छठे भाव से नवम पंचम राजयोग रहेगा, जिससे विटामिन, प्रोटीन, मिनरल्स जैसे एलिमेंट आपको डेली जरूर लेने चाहिए और योग प्राणायाम पर ध्यान देना चाहिए, वरना चोट, दुर्घटना, मानसिक तनाव बढ़ेगा। गुरु की नवमी दृष्टि अष्टम स्थान पर होने से दोस्तों के साथ बनाई गई प्लानिंग थोड़ी फेल हो सकती है। निराशा न हावी होने दीजिए, इसी में लाभ मिलेगा। लेकिन कुछ उपाय करके Meen Rashi वाले लोग जरूर इस महीने को शानदार बना सकते हैं। दो जनवरी दो जनवरी देव पितृ कार्य अमावस्या पर एक कटोरी आटा लें, उस पर गुड़ मिलाकर रोटी बनाएं। दक्षिण दिशा की ओर मुंह करके पितरों को रोटी का भोग लगाने को कहें। फिर ये रोटी गाय को अपने हाथ से खिलाएं। तेरह जनवरी पुत्रदा एकादशी और लोहड़ी पर्व पर आप अपने सभी कामों में संतान का और संतान से सुख पाना चाहते हैं तो आप इस दिन सुबह स्नान आदि कार्यों से निवृत्त होने के बाद श्री विष्णु भगवान को प्रणाम करें और आसन बिछाकर बैठ जाएं। फिर भगवान विष्णु जी के ओम नमो भगवते नारायणाय मंत्र का ग्यारह मिनट तक जाप करें। <clears throat> चौदह जनवरी मकर संक्रांति पर मेरे प्रिय साथियों, जल में हल्दी, केसर, पीले पुष्प और तिल मिलाकर सूर्यदेव को अर्घ्य दें। सरसों केसर का दान करें, सम्मान और यश बढ़ेगा। अट्ठाईस जनवरी षटतिला एकादशी व्रत पर सौंदर्य में निखार पाने के लिए आप दही और तिल का उपटन लगाएं। इसके बाद तिल के पानी से नहाएं और ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः मंत्र का जाप करें। <clears throat> स्वस्थ रहें, मस्त रहें और व्यस्त रहें। Meen Rashi वाले लोगों को, उनके परिवार के सदस्यों को नव वर्ष की बहुत बहुत शुभकामनाएं। मुझसे पर्सनल या प्रोफेशनल लाइफ के बारे में कुछ पूछना चाहते हैं तो आप टेलीफोनिक अपॉइंटमेंट और वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग अपॉइंटमेंट के द्वारा जानकारी ले सकते हैं। आज के लिए इतना ही। प्यार भरा नमस्कार और बहुत बहुत आशीर्वाद।